वेलकम बैक तो माई चैनल विजुका पाट साला मैं नितिन आज आपको सिचुएशन टेस्ट में अपने आपके माइन को ग्रूम करने के लिए आपको क्या करना चाहिए आपको पदा होना चाहिए आपका दिमाग खुद में एक बहुत बहुत ही खुबसूरत बहुत ही ब्यूटिफुल चीज है आपने कभी सोचा है कि आपके दिमाग से आप क्या चीज़े रूम भुत स्पेशलल श्पेशल चीज रूम और क्या होता जब सिचुएशन टेस्ट एक ऐसा टेस्ट है जिसमें आपके presence of mind को जरच किया जाता है जब आप वहाँ जाते हो तो क्या होता है जब आप present करते हो आपको कभी-कभी इनसान नर्वस भी हो जाता है जिन लोगों ने पहले भी situation test दिया होगा और उनका selection नहीं हुआ है तो वो यही कारण होता है कि आपका presence of mind है वो disturbed हो जाता है कुछ अलग-अलग चीज़ों के कारण आपका दिमाग disturbed होता है तो क्या करना है पहले आप घर बैठे आप सिर्फ एक चीज़ सोचे कि अगर ये दिमाग जो इतना अच्छा है क्यों आप इतने से अच्छे चीज़ सोचते हो तो एक बार इस दिमाग को बाहर निकाल के हाथ पर रखके सोचे कि ये इतना beautifully कैसे सोच सकता है इतना creative कैसे हो सकता है ये nift के लिए कैसे सोच सकता है तो आप जच कर रहा है आपको माइम जच कर रहा है कि आप में वो capability है और आप जच कर सकते हो कि मैं निफ निकाल सकता हूँ तो फिर उस accordingly से आप प्लान के जब नर्वस मत होई है और चीज़ों को आप सोचे कि इस माइम से आप जब सोचना चालू करेंगे तो क्या हो आपको कोई अलग से homework करने के ज़रोत नहीं आपको बस अपने life के पीछे के जो recall time है पीछे को recall करना है और कुछ नहीं करना है बस सिर्फ जो आपने गर्मी छुट्टिया मनाई है जाडी के छुट्टिया मनाई है तादी घर, नानी घर और अलग-अलग पिक्निक स्पॉट्स पर गए हो आप स्कूल टाइम के बाद आपने गोलगप पे खाए है ये सारे चीज़ को आपको जज़ करना है जैसे आपने गोलगप पे खाए तो गोलगप अलग जब आता है तो वो किस तरीकी से उसका एक जो स्टैंड होता है वो कैसा होता है जब आप नानी घर जाते हो ये दादी घर जाते हो तो खल्यान कैसा होता है वहाँ पर स्केर क्रो कैसे होते हैं वहाँ पर फार्मर्स कैसे होते हैं फार्मर्स क्या पहनते हैं जो आप किसी wedding ceremony में जाते हो तो आपने wedding ceremony भी attend किया होगा तो उसमें लोग क्या पहनते हैं, कैसे पहनते हैं, दुला दुलन कोहीं क्यों इतना special रखा जाता है तो ये सारे चीज़ को आपको बस सिर्फ recall करना है और recall करके फिर उसके बाद आपको judge करना है कि जो आपको जो questions मिले हैं और वो material मिला है उसको किस तरीके से आपको उसके साथ fix करना है और कुछ नहीं होता है, situation test यही है presence of mind और कुछ नहीं होता है, thank you so much मेरे चैनल पर बने रहने के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो पर सब्सक्राइब